वीडियो देखने वालों को नमस्कार। पिछले वीडियो में हमने बात की थी कि अगर Russia Ukraine का युद्ध जो है इसी तरह चलता रहा तो अगले साल जो है दुनिया में खाद्य संकट आ सकता है। पर अभी एक अच्छी खबर आ रही है कि रूस और यूक्रेन में समझौता हो गया है और ये समझौता हुआ है चार पार्टीज़ के साथ। और इस समझौते में जो पार्टीज़ हैं, एक तो ऑब्वियस Russia Ukraine है ही, इसके साथ में जो है यूएन है। तो डील जो है वो ये है कि सिर्फ फूड एक्सपोर्ट के लिए जो है ये लागू रहेगी। इसका मतलब ये नहीं है कि पूरी सीज़ फायर हो रही है, सिर्फ फूड एक्सपोर्ट जो है यूक्रेन जो है कर पाएगा। तो डील ये है कि यूक्रेन की शिप जो है वो खाद्यान्न को जो है लेके टर्की की पोर्ट पे जाएंगी, वहाँ पर जो है अनलोड किया जाएगा और वहाँ से जो है वो दूसरे देशों को शिप किया जाएगा। तो इस पूरी चीज़ की जो निगरानी है वो चार देश मिलके करेंगे, चार देश नहीं चार पार्टी, एक यूएन हो गया, यूक्रेन हो गया, Russia हो गया और तुर्की। अब ये इंस्पेक्शन इसलिए किया जाएगा ताकि जो है ये इंश्योर किया जा सके कि यहाँ पे कोई हथियार कैरी जो है नहीं किए जा रहे हैं। साथ में एक जॉइंट कमांड सेंटर भी बनाया जाएगा टर्की के इस्तांबुल में, यहाँ से जो है शिप्स की सारी मॉनिटरिंग की जाएगी। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। इससे जो है क्या होगा कि थोड़ा सा महंगाई में राहत मिलेगी। तो यूक्रेन और Russia जैसा कि हम जानते हैं कि बहुत बड़े जो है एग्रीकल्चर प्रोड्यूसर भी हैं, उनका अगर आउटपुट जो है दूसरे देशों में जाएगा तो बाकी जगह जो है महंगाई कम रहेगी। तो ये हम सबके लिए ही अच्छी बात होगी। फिर मिलेंगे, जय हिंद।